अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ राशिद इकराम। नाज़रीन, अरब दुनिया में पहली बार फुटबॉल का टूर्नामेंट हो रहा है Qatar में। ये टूर्नामेंट हर चार साल बाद होता है। Qatar में इस वक्त काफ़ी जश, जश्न मनाया जा रहा है गलियों में गलियों में, सड़कों पे लोग बहुत खुश हैं। दुनिया भर के हज़ारों की तादाद में लोग Qatar पहुंच रहे हैं और मैच देखने के लिए। Qatar Qatar का जो स्टेडियम बनाया है बड़ा जदीद और ख़ूबसूरत है और वहाँ पे खेलने में बड़ा मज़ा आएगा। वहाँ रिहाइश भी बड़ी खूबसूरत रखी है। लोग बहुत खुश हैं और जश्न मना रहे हैं क्योंकि बड़ी बात है कि पहली बार अरब दुनिया में ये टूर्नामेंट हो रहा है। क्योंकि इस ये जो फुटबॉल है अरबों लोग इसको देखते हैं और पसंद करते हैं। इसमें बड़े बड़े चैम्पियन हैं, गुज़रे हैं हैं इस वक्त, जो बड़ा अच्छा खेलते हैं और बड़े मशहूर भी हैं। पाकिस्तान में भी ये बहुत फुटबॉल जो है बहुत पसंद किया जाता है, ख़ास तौर पर लियारी के अंदर। वहाँ पर बहुत लोग खुश हैं, जश्न मना रहे हैं और भंगड़े डाल रहे हैं, ढोल बजा रहे हैं। घरों पर उन्होंने पेंटिंग की हुई है। मुख्तलिफ़ जो फुटबॉल के मशहूर मुल्क हैं उनके नाम लिखे हुए हैं, झंडे बने हुए हैं और वो बहुत खुश हैं लियारी के लोग, क्योंकि इनका बड़ा पसंदीदा खेल है फ़ुटबॉल। वैसे भी फ़ुटबॉल दुनिया भर में बहुत देखा जाता है और पसंद किया जाता है। तो अब ये शुरू हो गया है, आज से इब्तिदाई मैच शुरू हो गया है। तकरीबन बासठ मैचेस होंगे। फिर जी इस पर जो जो चैम्पियन होगा वो फुटबॉल का वर्ल्ड चैम्पियन कहलाएगा। जो बेहतर खेलेगा वही चैम्पियन होगा, क्योंकि फ़ुटबॉल में तो बहुत ज़्यादा मेहनत लगती है और जितने अच्छे खिलाड़ी होंगे उतने अच्छा वो मैच खेलेंगे और जीतेंगे।
हमारे मुल्क में फुटबॉल को इतनी अहमियत नहीं दी गई जितनी अहमियत हॉकी और क्रिकेट को दी गई। पहले हमारे मुल्क में हॉकी बड़ा अहमियत रखता था और कई दफ़ा हमने इसका वर्ल्ड कप जीता, लेकिन वो इस वक्त जो है बहुत नीचे है। जो हमसे कमज़ोर थी टीमें वो अब बहुत ऊपर है। इसी तरह जो क्रिकेट है, वो भी फिफ्टी फिफ्टी परसेंट चल रहा है। वो बात नहीं है जब जावेद मियांदाद होते थे, इमरान खान होते थे और दूसरे बड़े मशहूर खिलाड़ी होते थे, वसीम अकरम वगैरह, जब जब क्रिकेट खेली जाती थी, जब मज़ा आता था देखने में भी और बड़ा अच्छे खिलाड़ी होते थे। अब तो कोई पता नहीं चलता खिलाड़ी कब आउट होगा, कब नहीं होगा। पहले हम टेबल टेनिस में भी बड़े महारत रखते थे और काफ़ी अच्छा खेलते थे, लेकिन आहिस्ता आहिस्ते वो भी कम होता गया। इस तरह के बहुत सारे गेम हैं, पहलवानी के गेम थे, कबड्डी के हमने, इस वक्त कबड्डी में तो बेहतर है, हमने वेट लिफ्टिंग में अभी गोल्ड मेडल लिया। इस तरह बहुत से हमने अभी जो दो चार गेम है इसमें हमने गोल्ड मेडल लिया। वैसे बच्चों, अपने बच्चों को एक घंटा ज़रूर खेल कूद में लगाएँ ताकि उनकी सेहत बने, हड्डियाँ मज़बूत हो, क्योंकि खेल कूद से भी ज़रा दिमाग थोड़ा सा रोशन होता है और सेहत बनती है। इस वक्त जो अक़वाम मुत्तहिदा ने मवासलाती जो फ़ंड कायम किया है, बड़ी ये कामयाबी है हमारे मुल्क की, शहबाज़ शरीफ और बिलावल की, इन्होंने बड़ी मेहनत की इस सिलसिले में। तो ये पहली बार ये फ़ंड कायम किया है ताकि जहाँ पे मवासलाती तौर पर मुल्क का नुकसान हो, जैसे पाकिस्तान में सैलाब की वजह से अरबों डॉलर का नुकसान हुआ है, लोग मुतासिर बहुत हुए हैं, घर टूट गए हैं, लोग बेरोज़गार हो गए हैं, काफ़ी लोगों में तादाद मर गए हैं, जानवर मर गए हैं। तो हमें तो काफ़ी पैसा चाहिए इसके अंदर। तो इस तरह ये सिलसिला है। अब देखते हैं कि हम आते हैं फुटबॉल की तरफ दोबारा, क्योंकि इस वक्त Qatar में बड़ा जश्न है, गली कूचों में बड़ा लोग खुश हैं।
क्योंकि ये पहली बार ये वर्ल्ड कप हो रहा है अरब में। तो दुनिया भर से फ़्लाइटें Qatar पहुंच रही है, हज़ारों लोगों की तादाद पहुंच रही है। और स्टेडियम भी बड़ा खूबसूरत है और खेलने में बड़ा मज़ा आएगा। वैसे भी Qatar एक खूबसूरत मुल्क है, वहाँ आएगा तो कोई टूरिस्ट थोड़ा सा सैर तफरीह भी करेंगे और मैच भी देखेंगे। तो बड़ी ये खुशी की बात है कि अरब कंट्री में पहली बार फुटबॉल का टूर्नामेंट हो रहा है और इस तरह फिर मज़ीद और दूसरे मुल्कों में भी होगा तो इस तरह ये सिलसिला चलता रहेगा। यही कहना था। अल्लाह।